हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Sahil mark में। तो गाइस आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि NAME LIMIT CROSS को जो है कैसे आप लोग अपडेट करा सकते हैं गाइस, ठीक है। Date of birth limit cross के बारे में तो बहुत सारा वीडियो आता रहता है, और लेकिन NAME LIMIT CROSS के बारे में बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि Sahil sir name limit cross के बारे में बताइए, ठीक है। तो देखो NAME LIMIT CROSS के बारे में मैं आप लोग को इस वीडियो में पूरा डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ गाइस हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ऐसे ही आधार पासपोर्ट से जुड़ी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो गाइस, अगर आपका NAME LIMIT CROSS हो गया है तो सबसे पहले क्या करना है आपको, जो है अपना डॉक्यूमेंट क्या है आपके पास, ये जो पहला स्टेप होता है वो ये होता है कि मान लीजिए आपका NAME LIMIT CROSS हो गया है, ठीक है। नेम जो होता है आपका, जैसे मान लीजिए आपके नेम में कभी स्पेलिंग का मिस्टेक होता है, ठीक है, कभी सरनेम का मिस्टेक होता है। बहुत सारे लोगों का जैसे रिलीजन चेंज करने के लिए जो है अपना फुल नेम ही मतलब अब क्या करते हैं लोग, चेंज कराना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट हो, होना चाहिए आपके पास, ये भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, ठीक है। और DOB के बारे में भी मैं आप लोग को इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दूंगा, कुछ जो न्यू अपडेट आया है उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए नेम सबसे पहले आपको जो है, देखिए मान लीजिए आपका दीपक नाम है, आपको राहुल करना है, ठीक है, और आपका जो है लिमिट क्रॉस हो गया है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों का जो है इस पे सवाल उठता है कि सर हम तो PAN card, passport, voter ID card से अपडेट कराते हैं, लेकिन अपडेट ही नहीं हो रहा है। तो गाइस मैं आप लोग को बता दूं, इससे अगर PAN card, voter ID card से अगर आप अपडेट कराते हो तो वो बिल्कुल अपडेट नहीं होगा, ठीक है। अपडेट कब होता है, जब मान लीजिए आपका सर नेम चेंज करना हो उसके लिए, या आपका फुल नेम चेंज नेम या फुल नेम चेंज करना है, तो इसके लिए जो डॉक्यूमेंट है गाइस मैं आप लोग को बता दूं, इसके लिए जो डॉक्यूमेंट है वो गेजेट सर्टिफिकेट होता है। अगर आपके पास गेजेट सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, तो आप जो है NAME LIMIT CROSS जो हुआ है उसको अपडेट नहीं करा सकते हैं गाइस। आप भले रीजनल ऑफिस चले जाइए या आप मेल कर लीजिए, कोई भी इसका सोल्यूशन नहीं होगा। तो अगर आपका NAME LIMIT CROSS है, फुल नेम जिसे चेंज कराना है या सरनेम चेंज कराना ही है, ठीक है, या आपको मान लीजिए एक दो मीनिंग मिस्टेक ही हो जा रहा है, मान लीजिए आपके आधार कार्ड में जैसे राहुल है और आपके मार्कशीट में जो है राहुल कुमार है, तो आप चाहते हैं कि इसमें भी राहुल कुमार हो, उसके लिए भी जो है आपका पैन कार्ड काम नहीं करेगा, ना पासपोर्ट काम करेगा, ना वोटर आईडी कार्ड काम करेगा। क्यों? क्योंकि मान लीजिए अगर आपका नॉर्मल होता है, जैसे date of birth sorry name limit cross नहीं होता तो इससे अपडेट हो जाता, लेकिन लिमिट क्रॉस के लिए जो डॉक्यूमेंट बनाया गया है वो है गेजेट सर्टिफिकेट। मैंने बहुत सारे लोगों का गेजेट सर्टिफिकेट से नेम को अपडेट कराया है और आप लोगों का भी अगर कराना होगा तो आप हमसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। ये हमारा WhatsApp हेल्पलाइन नंबर है, आप मुझे इस पर मैसेज करके और कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं गाइस, ठीक है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया जाएगा। और दूसरी बात ये बता दूं आप लोगों को कि जैसे बहुत सारे लोग होते हैं, जैसे <clears throat> ये बोलते हैं कि सर मान लीजिए हमारा LIMIT CROSS हो गया, गेजेट सर्टिफिकेट हमारे यहाँ नहीं बन रहा है, तो क्या हम दूसरे स्टेट से गेजेट सर्टिफिकेट बनवा के अपडेट करा सकते हैं? तो देखो गाइस, गेजेट सर्टिफिकेट जो है आप अपने ही राज्य से बनवाएंगे तो ही चलेगा, नहीं तो अगर दूसरे स्टेट से बन रहा है तो मान लीजिए जहाँ पे आप इनरोलमेंट कराने जाओगे वहाँ पे आपको प्रॉब्लम होता है। मान लीजिए आप अदर स्टेट से हो, आप किसी अदर स्टेट से जाके गेजेट सर्टिफिकेट बनवा लेते हो, आपके स्टेट से नहीं बन रहा है तो, तो वहाँ पे प्रॉब्लम एक ही होता है। मान लीजिए जो इन आधार ऑपरेटर होते हैं उनके पास आप इनरोलमेंट कराने के लिए जाओगे, उसके पास जो है तो वो गेजेट देखते हैं कि कौन से स्टेट का है, तो वो बहुत सारे जो ऑपरेटर होते हैं वो लोग नहीं करते हैं, ठीक है। तो ऐसा होता है, ठीक है। तो अगर हो जाता है ऑपरेटर कोई आपकी जान पहचान के है तो आप करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो NAME LIMIT CROSS के लिए खासतौर जो आपका डॉक्यूमेंट है वो है गेजेट सर्टिफिकेट, ठीक है। और मान लीजिए कोई अगर डायरेक्ट रीजनल ऑफिस से करा रहा है, ठीक है, या किसी का जैसे लिंक होता है ऑफिस से, वो डायरेक्ट करा रहे हैं, तो वो शॉप में से जो है दस परसेंट ऐसे केस होते हैं जो अपडेट हो जाते हैं पैन कार्ड से या वोटर आईडी कार्ड से, ठीक है, जो आप पेमेंट दे के कराते हो वो वाला, ठीक है भाई। अगर आप चाहते हो नॉर्मली अपडेट हो, ज़्यादा पेमेंट ना लगे, तो आपके लिए जो है गेजेट सर्टिफिकेट का रिक्वायरमेंट है। और कितने दिनों में अपडेट हो जाता है ये मैं आप लोगों को बता दूं। <clears throat> देखो ये जो NAME LIMIT CROSS का प्रोसेस होता है ये पंद्रह दिनों से पैंतालीस दिन के अंदर में जो है आपका NAME LIMIT CROSS जो है अपडेट हो जाता है गाइस, ठीक है। मैंने बहुत सारे लोगों को कराया, कम से कम आ, दो महीने लग गए थे फुल नेम चेंज कराया था। तो पहले जो है राजपथ जो है हिंदी में बोलते हैं राजपथ सर्टिफिकेट, ठीक है, तो उसको ही गेजेट सर्टिफिकेट बोलते हैं। गेजेट सर्टिफिकेट आप लोग बनवा लो, उसी उसके बाद ही जो है आप लोग नेम का जो आगे का प्रोसेस है इनरोलमेंट कराना। तो आप अगर गेजेट सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं उसके बाद से आपको क्या करना है, किसी भी इनरोलमेंट सेंटर पे जाना है, वहाँ पे आपको नेम का जो है जैसे नेम का इनरोलमेंट कराना है, उसके बाद से गेजेट लगवा के, ठीक है। उसके बाद से आपको क्या करना है, जो आपका स्लिप मिलेगा वो, और जो आपका गेजेट सर्टिफिकेट है वो, और आपका आधार कार्ड, उस तीनों को एक पीडीएफ में बना के अगर आप मेल करना जानते हो तो आप मेल कर दीजिए, ठीक है। यूआईडीएआई के साइट पे डायरेक्ट जाइए, वहीं से आपको मेल मिल जाएगा कौन से मेल पे करना है। नहीं तो आप उन्नीस सौ सैंतालीस पे कॉल करके उनसे अपना कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं इनरोलमेंट आईडी बना बता के। और नहीं तो अगर आप ये भी नहीं कर पा रहे हो तो आप हमसे कांटेक्ट करके करा सकते हो, ठीक है। ये हमारा WhatsApp Helpline नंबर है, आप मुझे मैसेज करिए और क्या प्रॉब्लम है ये बताइए, मैं आप लोग का जो है गारंटी के साथ में आप लोग का काम करा के दे देंगे गाइस, ठीक है। तो आप लोग को परेशान नहीं होना है। NAME LIMIT CROSS के लिए जो है ज़्यादातर प्रोसेस कोई नहीं है कि आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना पड़ेगा, हम्म, आपको आ, रीजनल ऑफिस जाना पड़ेगा, अटैच करा के इनरोलमेंट कराना पड़ेगा, ये सब कुछ नहीं होता है। ये सिर्फ जो है डेट ऑफ बर्थ में ही होता है। जैसे मान लीजिए date of birth limit cross हो गया है तो उसी में जो है आपका birth certificate self declaration form को लगा के अपडेट करा सकते हैं गाइस, ठीक है। नेम का कोई भी अटैच करने का ऑप्शन नहीं होता है, ना इसका कोई नियम है, ठीक है। तो ये नॉर्मली प्रोसेस होता है। बहुत सारे लोग जो है ये समझ नहीं पाते हैं, इसीलिए वो लोग भटकते रहते हैं, ठीक है। तो आप लोग को परेशान नहीं होना है, ये आप प्रोसेस कर लो भाई, आपका हंड्रेड परसेंट की गारंटी देता हूँ, अपडेट हो जाएगा, ठीक है भाई। तो अगर आप लोगों को कुछ हेल्प चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कॉन्टेक्ट करें। हमारे वीडियो के इस लिंक डिस्क्रिप्शन में जो है WhatsApp नंबर दे दिया गया है, आप चाहे तो मैसेज करके WhatsApp पे बात कर सकते हैं हम लोगों से। और भी कोई आप लोगों को जानकारी चाहिए तो आप WhatsApp पे जो है हमें मैसेज कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेके आप भेज सकते हैं, उस पर आप लोग को फुल डिटेल में आप लोग को वीडियो मिल जाएगी गाइस, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.